श्री भक्तमाल में भगवान जी की माया को जीत लेने वाले भक्त महिर्षि देवल और श्री वैवस्वत मनु जी। महिर्षि देवल ब्रह्मा जी के प्रपौत्र हैं। प्रचेता के पुत्र महर्षि असित ने सौ वर्ष तक भगवान शिव से प्राप्त भगवती राधिका के मंत्र का जप करके उन्हें पुत्र रूप में प्राप्त किया था। महिर्षि देवल ने साठ हज़ार वर्षों तक निराहार रहकर तपस्या की। इससे प्रसन्न होकर के भगवान श्री कृष्ण ने भगवती राधिका सहित उन्हें दर्शन दिए। भक्त श्रेष्ठ देवल ने उनकी स्तुति करते हुए उनके चरणों में गिर करके प्राण त्याग कर दिए। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं उनका दाह संस्कार किया और राधा जी से कहा कि इनसे बड़ा मेरा भक्त ना हुआ है और ना होगा। महिर्षि देवल की गणना अत्यंत प्राचीन धर्मशास्त्रकारों में की गई है। श्रीमद् भागवत गीता में भगवत तत्व के ज्ञाता महर्षियों में महर्षि असित एवं देवल का नाम बड़े ही आदर भाव से लिया जाता है। असितो देवलो व्यासा स्वयं च एव ब्रवीषि में। अगले प्रसंग में श्री वैवस्वत मनु जी। विश्वकर्मा की पुत्री संज्ञा भगवान सूर्य की पत्नी है। उनके गर्भ से वैवस्वत मनु का जन्म हुआ, जो परम विख्यात यशस्वी और अनेक विषयों के परिज्ञान में पारंगत थे। विवस्वान सूर्य के पुत्र होने के कारण ही ये वैवस्वत कहलाए। पिता भगवान सूर्य ने इन्हें भगवान से प्राप्त गोहतम ज्ञान की शिक्षा दी थी, जिसका वर्णन गीता के चतुर्थ अध्याय में स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने किया है। ये भगवान जी के बड़े भक्त थे। इन्होंने भद्र का आश्रम में जाकर के दोनों बाहें ऊपर उठाई, एक पैर से खड़े होकर के दस हज़ार वर्षों तक बड़ी भारी तपस्या की। ये चौदह मनुओं में सातवें मनु हैं। वर्तमान मनवंतर अधिपति ये ही हैं। समस्त पुण्य कर्मों में इनका पावन स्मरण सप्तमे वैवस्वत मनवंतरे कह करके संकल्प में किया जाता है। भागवत के अनुसार राजऋषि सत्यव्रत ही वैवस्वत मनु हुए हैं, जिन्हें ब्राह्म कल्प में भगवान जी ने मत्स्य अवतार लेकर के मत्स्य पुराण के रूप में भगवत तत्व का ज्ञान दिया था।